Namaste everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ गर्मा गर्म Matar ke Chole, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। ये Matar ke Chole आप कुलचों के साथ खा सकते हैं, एज ए चाट खा सकते हैं और आप इसे लंच और डिनर में भी बना सकते हैं। बड़ी आसान सी रेसिपी है, ये देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया। इसके लिए जो सफ़ेद मटर आती है ना, इसको आपको लेना है। मैंने एक छोटी कटोरी ली थी और इसे चार से पाँच घंटे मैंने गर्म पानी में भिगो दिया। जस्ट डबल इन साइज़ के हो जाता है और उसे अच्छे से धो लीजिए, धो के ही आप भिगोना। उसके बाद इसमें डालेंगे नमक एक टेबल स्पून, या आप जितना मटर ले रहे हैं उस टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। वन फोर टीस्पून सोडा डाल रही हूँ। कभी-कभी मटर ना बहुत सारी सीटियों के बाद भी नहीं पकते हैं। अब यहाँ एक अहम बात, पानी कितना डालना है। पानी इतना डालना है कि मटर से हल्का सा ऊपर हो। अगर ज़्यादा आपने पानी डाल दिया ना तो सीटी पे सीटी देते रहोगे, जल्दी पकता भी नहीं है और पानी बहुत ज़्यादा बाहर आ जाता है। तो ये स्पेशल टिप्स है खासकर बिगनर्स के लिए। बस तीन सीटी देने के बाद ही मटर पक जाते हैं। लेकिन कभी-कभी अगर नहीं पकता है तो आपको क्या करना है, इस तरीके से मटर स्पून में लेना है, उसको दबा देना है। अगर वो आराम से दब रही है it's mean कि मटर पक गए हैं। अगर नहीं पका है तो आप एक दो सीटी और दे दो। वैसे ये मटर दो से तीन सीटी में अच्छे से पक जाता है। एक पैन लीजिए, सरसों का तेल डालिए, वन टीस्पून ही डाल रही हूँ। उसके बाद वन फोर टीस्पून जीरा डालेंगे। जीरा चटकने मटकने दीजिएगा। हरी मिर्च डालिएगा यहाँ दिल खोल के स्वाद अनुसार। और फिर चॉप्ड प्याज डाल रही हूँ। दो मीडियम आकार का प्याज लिया था और दो मीडियम आकार का ही टमाटर लिया था, जिसे रफली चॉप कर लिया है। इसे अब पकाना नहीं है ज़्यादा। अगर आपने इसे ज़्यादा पका दिया ना तो Matar ke Chole की चाट अच्छी बिल्कुल भी नहीं लगेगी। अब जो हमने मटर उबाला है उसको डालेंगे। वन टीस्पून डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून ही छोले मसाला, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर और वन टीस्पून काला नमक। काला नमक सोच समझ के डालिएगा क्योंकि सफ़ेद नमक भी डाला है। वन फोर टीस्पून डाला भुना पिसा जीरा, दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हींग, हींग ज़रूर डालिएगा और थोड़ा सा नमक, तो नमक भी सोच समझ के डालिएगा। लाल मिर्च का पाउडर और ये है इमली का पल्प। मैंने क्या किया था, एक इंच इमली लिया था, गर्म पानी में भिगो दिया था, उसका पल्प निकाल करके सीड्स फेंक दिया था, फिर वो यूज़ किया उसका पानी। मसालों का टेस्ट और इमली का, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कीजिएगा। खट्टापन चाहिए तो आप इमली का पल्प थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर इमली का पल्प आपके पास नहीं है तो आप यहाँ खटाई या अमचूर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस अब कुछ नहीं करना है। अगर हम लोग अमीर हैं तो गर्मी में भी धनिया डालेंगे और अगर मेरी तरीके से हैं तो धनिया सोच समझ के थोड़ा सा डाल दिया है और बस सारी चीज़ें चला देंगे। अब ऊपर से हमें डालना है इसमें अदरक के लच्छे, साथ में डालेंगे पतले पतले कटे हुए कच्चे प्याज। ऊपर से कच्चा प्याज डालने से ना छोले का स्वाद और भी अच्छा आ, मतलब लगने लगता है। यार मैं कभी-कभी क्या बोलती हूँ ना, मुझे खुद ही समझ में नहीं आता है। उसके बाद आपको लेना है ये मिट्टी का पॉट। अरे कटोरी चम्मच किसी में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। वैसे मिट्टी के इस कटोरे में लेंगे ना तो इसका स्वाद तीन गुना ही बढ़ने वाला है। मैं बनारस की रहने वाली हूँ और बनारस में चाट इस मिट्टी के पॉट में ही सर्व किया जाता है। इसके ऊपर आप अदरक के लच्छे, प्याज और टमाटर डाल दें। अगर आपके पास हरी धनिया और खट्टी मिट्टी इमली की चटनी हो तो भी आप इसके ऊपर डाल सकते हैं, नहीं तो इसी तरीके से आप एज ए सब्ज़ी भी यूज़ कर सकते हैं। होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि आपको thank you बोल पाऊँ। और अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, नहीं हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। Thank.